हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, आपका जो मिड टर्म का पेपर हुआ है क्लास 10th का, उसमें एक बेसिक क्वेश्चन पूछा गया था कि why do we place hydrogen in our reactivity series although it is a non metal. यानी कि हम हाइड्रोजन को reactivity series में क्यों रखते हैं इसके बावजूद कि वह एक Non Metal है। पहले तो बच्चों reactivity series को समझ लेते हैं। reactivity series एक ऐसी चीज़ है जिससे हमें पता चलता है कि कौन कौन सा मेटल कितना रिएक्टिव है, इसीलिए इसका नाम रखा गया है reactivity series. तो ये आपको दोनों जगह दिख रही होगी, हिंदी और इंग्लिश में। तो reactivity series को अगर हम समझे तो बेसिक चीज़ यही सब निकल कर आएगी कि reactivity series एक सीरीज है जिसमें हम ये पता लगाने की कोशिश करते हैं या मेटल्स के द्वारा ये समझने की कोशिश करते हैं कि कौन सा मेटल कितना रिएक्टिव है। एक क्वेश्चन आपका आया था कि पोटेशियम और सोडियम जो होते हैं उनको स्टोर करने के लिए अलग अलग चीज़ें क्यों रखी जाती है, अलग अलग चीज़ों में उन्हें स्टोर क्यों किया जाता है। तो उसका कारण भी यही है कि वो काफ़ी हाईली रिएक्टिव है, जैसा कि हमें देखने को मिल रहा है, पोटेशियम सबसे ऊपर और सोडियम उसके नीचे। अब इसमें जो सिल्वर है ये सबसे नीचे रखा गया है क्योंकि ये सबसे लेस रिएक्टिव माना गया है। इतनी चीज़ों के बाद हम पहुंचते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन था हमारा कि हाइड्रोजन को बीच में क्यों रखा गया है। तो हाइड्रोजन को बीच में रखने से पहले एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि इसे याद करने का एक आसान तरीका है। आसान तरीका यह है कि काशीनाथ का माली आलू जीरा फीके पकाता है क्योंकि हो गया है एजिड। ये एक बेसिक फॉर्मूला है इसे याद करने का बच्चों, ताकि आपको reactivity series याद हो सके। अब बात करते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। हाइड्रोजन की अगर आप बात करें तो हाइड्रोजन पहली चीज अल्कली मेटल्स को थोड़ा थोड़ा रिजेंबल करता है। दूसरी चीज जो बेसिक है, अगर उसे छोड़ दे, पहले वाले कारण को जो मैंने बताया आपको छोड़ दे, तो आपको ये देखने को मिलेगा कि ये हाइड्रोजन H+ ion यानी धनायन बना देता है, H+ ion बना देता है, प्लस का साइन लगा लेता है। और प्लस का साइन जो लगता है वो बेसिकली लगता है मेटल्स में, क्योंकि they have the tendency to lose electrons, that's why these are metals. And when we talk about non metals we say that they have usually the tendency to gain electrons. यानी कि जो मेटल्स होते हैं उसमें लूज करने की टेंडेंसी होती है, इस वजह से उनमें प्लस का निशान होता है, जैसे कि यहाँ पे हाइड्रोजन में लगा हुआ है। और जो नॉन मेटल्स होते हैं यानी कि अधातु होते हैं उनमें क्या होता है, गेन करने की यानी अपने अंदर इलेक्ट्रॉन्स को लेने की टेंडेंसी होती है, इस वजह से उनमें माइनस का निशान लगता है। तो बेसिक अगर आंसर देखा जाए तो बच्चों बेसिक आंसर में हम यही देते हैं कि H+ ion जो बनता है यानी कि हाइड्रोजन H+ ion बना लेता है, इसी वजह से उसको reactivity series में रखा जाता है, क्योंकि reactivity series में ऊपर की साइड में और नीचे की साइड में एक बैलेंस बनाने के लिए हाइड्रोजन को रख दिया गया है ताकि वो बैलेंस बना रहे। ऊपर की साइड में मोर रिएक्टिव जो काफ़ी तेज़ी से रिएक्शन करते हैं और इससे नीचे वाले कम रिएक्टिव, यानी कि हाइड्रोजन जो रिएक्शन करता है, यानी कि H plus ion की जो बनाने की उसकी टेंडेंसी है, इससे ऊपर वाले में काफ़ी तेज़ है और नीचे वाले में कम है। तो ये एक मिडिल पॉइंट की तरह काम करता है, इस वजह से ऐसा रखा जाता है। तो बच्चों ये था आपका इस क्वेश्चन का आंसर, जो ज़्यादातर बच्चों को पता भी होगा और एक बार वापस मैं समझा रहा हूँ आपको। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.